नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। आज बहुत मेहनत करने के बाद मैंने बनाया ये ghevar, बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुआ था। लेकिन मतलब पहला, पहले बार जब मैंने ट्राई किया वो पूरा ख़राब हो गया, मतलब नहीं बन पाया। दूसरे बार थोड़ा बेटर बना और ये तीसरे बार का रिज़ल्ट है, पूरा परफेक्ट बन के तैयार हुआ था। तो इस वीडियो में ghevar की परफेक्ट recipe मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, मेरे एक्सपीरियंस से जितना मैंने ख़राब किया और फिर चीज़ों को सीखा कि कितना ठंडा रखना है, बैटर कैसा रखना है, वो सारी चीज़ें बारीकी से मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। और आप ये वीडियो देखकर घर पे पहले ही अटेम्प्ट में बना सकते हो परफेक्ट ghevar मलाई rabdi वाला, बहुत स्वादिष्ट लगता है, सच में बहुत डिलीशियस। ट्राई एक बार ज़रूर कीजिएगा इस recipe को, ghevar वाली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और आप सभी से छोटी सी विनती है, मेरी cookingvlog, मेरी recipe आपको पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, मुझे भी सपोर्ट कीजिए। मैं डेली इस चैनल पे आप सभी के लिए नई नई recipe लेकर आते रहती हूँ। तो सबसे पहले मैंने छोटे से पैन में तीन बड़े चम्मच घी लिया और घी को मेल्ट कर लूँगी। Ghevar वैसा बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन अगर आपको पता हो कि मतलब कितनी चीज़ें डालनी है, टेम्परेचर कैसे रखना है, तब ये बहुत ही आसान recipe है। लेकिन अगर नए हैं, अगर आप पहली बार बना रहे हो तो आप पहली बार में ही परफेक्ट ghevar बना पाए। मैंने जो गलती किया है वो आप मत कीजिएगा, इसीलिए मैं ये वीडियो प्रॉपर शूट की हूँ और इसमें छोटी-छोटी चीज़ों का मैंने ध्यान रखा है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। घी को मैंने मेल्ट कर लिया पहले और उसके बाद फ्रीज से निकाला आइस क्यूब। तो आप बोलो कि आइस क्यूब का क्या होने वाला है, आगे पता चलेगा। तो जो मेल्टेड घी है ना, उसमें से मैंने चार चम्मच जो घी है वो बड़े से बाउल में डाला और जो बर्फ़ है वो डाल दिया। और अब इसे एक ही डायरेक्शन से चलाएंगे तो कुछ इस तरीके से घी का मक्खन बन जाएगा। ये बहुत ही मतलब फ्लफी और लाइट वेटेड, बिल्कुल वाइट वाइट सा हो जाएगा हमारा जो घी है। कुछ इस तरीके से ये दिखने लगेगा, आपको दिखाती हूँ मैं। और बहुत लाइट होता है ये, लगभग डेढ़ से दो मिनट का समय लगेगा और आपको ये टेक्सचर मिल जाएगा घी का। अब इसमें बारी आता है मैदा डालने का। तो मैंने एक छोटा सा कप लिया है, मतलब मेज़रमेंट कप भी सभी के घर में नहीं होता है, तो आप कोई भी बाउल या ग्लास या कप मेज़रमेंट के लिए रख सकते हो। तो डेढ़ कप मैंने लिया था मैदा, एक कप दूध और यहाँ पर ये पहला कप डाला पानी, ये दूसरा कप पानी डाल दिया है मैंने, और ये आधा कप मतलब ढाई कप पानी, एक कप दूध डाला है डेढ़ कप मैदे के लिए। अच्छे से पहले हम मिक्स करेंगे और ज़रूरत पड़ेगी तो फिर बाद में मैं डालूँगी। तो यहाँ पर जो ये बैटर है वो हल्का सा ना मुझे गाढ़ा लग रहा था, तो फिर से मैंने आधा कप पानी डाल दिया, मतलब तीन कप पानी और एक कप दूध, टोटल चार कप हमने दूध और पानी यूज़ किया है मिला करके डेढ़ कप मैदे के लिए। और उसके बाद बढ़िया सा ये इस तरीके की इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए।
बैटर की। अब कढ़ाई में मैंने बर्फ़ और ठंडा पानी मिक्स करके डाला है और ये बैटर को बढ़िया सा ठंडा ठंडा कर लेना है हमको। ये बर्फ़ के पानी में रखना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद इसे हम, जब ये बढ़िया सा ठंडा होगा ना, फिर इसे हम छान लेंगे और छानने के बाद फिर उसी कढ़ाई में ये बाउल रख देंगे जिसमें बैटर है, ठीक है, ताकि ये इसका टेम्परेचर बढ़िया सा ठंडा होगा। अब इसे बनाने के लिए आप इस तरीके का बड़ा वाला जो पतीला लंबा वाला आता है वो ले सकते हो या फिर ये गोल वाला पतीला भी ले सकते हो, इसमें भी ये बनकर तैयार हो जाता है। तो मैंने ये गोल वाला बड़ा वाला पैन ले लिया है और इसमें घी डाल के बढ़िया मेल्ट कर लिया हाई फ्लेम पे। घी को मेल्ट होने के बाद अब बैटर हम लेंगे कलछल में लगभग दो दो चम्मच के करीबन और गर्मा गर्म तेल में डालेंगे। ऊपर देखिए बहुत सारा बबल आ रहा है, बबल आने देंगे। जब ये हल्का सा बबल नीचे की ओर चला जाएगा तो फिर से एक एक ड्रॉप करके डालना है, एक एक ड्रॉप, ये नहीं कि लिया कलछल में और डाल दिया तब ये नहीं बनेगी इसकी जाली जो ghevar की जाली होती है। और फिर से जब ये देखिए, जब मैं बैटर डाल रही हूँ आप ध्यान से देखिए, एक एक ड्रॉप करके डाल रही हूँ। गैस का फ्लेम मैंने रखा है बिल्कुल हाई पे। और फिर जब इसमें बबल आ रहे हैं डाल के लगभग 40 से 50 सेकेंड का आपको गैप रखना है दूसरे बारी बैटर डालने में। तो फिर से ये हमने डाल देना है थोड़ा थोड़ा एक एक ड्रॉप करते हुए। जितना मतलब कोशिश कीजिएगा धीरे धीरे ऐसे ड्रॉप जो है कंटिन्यू गिरेगा ना तो इसकी जाली जो अब अभी आप देख रहे हो कितनी बढ़िया मतलब बन रही है ना। और हल्का थोड़ी देर हमको रुकना है, ये बैटर डालने के बाद थोड़ा इंतज़ार करना है, फिर से हम बैटर फिर डालेंगे। देखिए झाग आया, झाग हल्का सा ठंडा हुआ मतलब नीचे की ओर गया, तो फिर हमने इस बैटर को डाल दिया थोड़ा थोड़ा एक एक ड्रॉप करके। और इसी तरीके से जो ghevar है वो हमारा बनके तैयार हो जाता है। अब यहाँ पर आप देखिए बढ़िया सा जो मतलब जो इसके किनारे हैं वो हल्के हल्के ब्राउन होने स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन बीच में थोड़ी सी जगह है तो मैं और भी एक दो बार इसे डालूँगी सेम इसी प्रोसेस से धीरे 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 करके। अगर आपको बहुत ज़्यादा मोटा ghevar पसंद है तो आप थोड़ा और भी मतलब दो चार चम्मच इसमें डाल सकते हो, और पतला चाहिए तो एक दो चम्मच <laughs> बैटर कम डालिए तो पतला ghevar बनके तैयार होगा। मुझे हल्का सा मोटा ghevar ही ज़्यादा पसंद आता है, तो थोड़ा वक्त ज़रूर लग जाता है इस mithai को बनाने में, ghevar बनाने में है, लेकिन जब बन के तैयार होता है ना तो वसूल हो जाता है मेहनत। और अब जब हल्का से ये पक जाएगा ना तो इसके किनारे हम चाकू की मदद से ये कर लेंगे, निकाल देंगे, ताकि ये घी में नीचे की ओर जाए और ऊपर के साइड से भी बढ़िया सा पक जाए। तो यहाँ पर ये जो ghevar है बढ़िया सा पक करके तैयार हो गया है। तो अब आती है निकालने की बारी, बहुत ही सावधानी पूर्वक निकालिएगा। और ये देखिए आपको जाली में दिखाती हूँ कितना परफेक्ट जाली बन करके तैयार हुआ है हमारे ghevar का, एकदम बढ़िया मार्केट जैसा बना है ना।
बहुत ही मतलब बहुत ही आसान सी recipe है, लेकिन जब मैं पहले बार नहीं बना पाई, दूसरे बार नहीं बना पाई, तीसरे बार मुझे समझ में आया कि इसको मतलब किस तरीके से बनाना है परफेक्ट। और मैंने सोचा मेरे जो यूट्यूब फैमिली है, फेसबुक पे अगर आप लोग देख रहे हो तो आप लोगों के साथ में ये छोटी छोटी बातों को ध्यान रख के शेयर करूँ ये recipe को, ताकि आप पहले बार में ही बना लो। फिर से गर्मा गर्म घी में उसी प्रोसेस से इसे थोड़ा थोड़ा मतलब लेना है, दो दो चम्मच के करीबन, और एक एक ड्रॉप करके डालना है, कंटिन्यूस नहीं डालना है। एक एक ड्रॉप करके जब डालेंगे तो इसका जो ये छत्ता है ना, जो ghevar का, वो एकदम परफेक्ट जालीदार बन के तैयार होता है। और सेंटर में ही डालना है, ऐसा नहीं कि पूरा घुमा के डालना है, बिल्कुल सेंटर में डालना है। ये अपने आप ही मतलब फैल जाता है जो बैटर है वो। और जो बैटर की कंसिस्टेंसी वो इतनी ही पतली रखनी है, बहुत ज़्यादा एकदम पानी जैसा नहीं रखना है और ना ही गाढ़ा रखना है। जैसा आपको इस वीडियो में दिख रहा है, जैसा हमने मेज़रमेंट किया था चीज़ों को, मैदा, पानी और दूध को, वैसा आप करोगे ना परफेक्ट बनेगा। और फिर से दूसरा जो ghevar है उसे भी हम साइड साइड से चाकू की मदद से छुड़ा लेंगे, ताकि ये नीचे घी में जाके ऊपर की सतह भी इसकी अच्छी सी पक पाए। तो बस ये दूसरा वाला जो ghevar है वो भी हमारा पक करके बढ़िया सा तैयार हो गया है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। एक ghevar बनाने में लगभग आपको नौ से दस मिनट का समय लग जाएगा। अगर आपको डार्क करना है तो थोड़ा कुछ सेकंड और भी आप घी में इसे छोड़ देंगे तो अच्छा ये डार्क हो जाएगा। मुझे हल्का सा मतलब ऐसा ही कलर पसंद है। तो यहाँ पर दो मैंने बना लिए, टोटल तीन ghevar बने थे बड़े बड़े साइज़ वाले, उतने मैदे में, डेढ़ कप के मैदे में। तो इसे साइड में रखते हैं। अब इसके लिए चाशनी बनाएंगे। तो उसी कप से एक कप लिया चीनी और लगभग आधा कप से थोड़ा सा कम मैंने पानी लिया है और इसका हम चाशनी बना लेंगे। ghevar की जो चाशनी होती है ना, हल्की सी गाढ़ी वाली बनती है। ये मतलब ऐसा थोड़ा सा तार आना चाहिए बस, ज़्यादा तार, एक तार वाली नहीं बनानी है। और इसमें खूब सारे देखिए बबल्स आने लगे हैं। जब ऐसे ऊपर की तरफ इस तरीके से बबल्स आने लगेंगे ना, ये देखिए हल्की सी तार बन रही है ना, तो बस अब गैस को कर देंगे बंद और ये हमारा ghevar वाला चाशनी भी बन के तैयार हो गया है। तो इसे हम रख देते हैं साइड में। और इसके बाद आती है हम आती है बारी rabdi बनाने की, जो ghevar के ऊपर हम लगाने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने आधा लीटर वाला दूध का पैकेट लिया और कढ़ाई को रख दिया और इसमें डाल देंगे हम दूध और दूध को अच्छे से उबाल आने देंगे। और इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालूंगी जिससे ये rabdi फटाफट बन जाएगा और बहुत स्वादिष्ट बनता है। अब दूध को हम गाढ़ा करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर जो मलाई आ रही है ना, उसे हम कलछल या चम्मच से साइड करते जाएंगे। इससे rabdi है ना बहुत ही मतलब मलाईदार वाली बनेगी, अच्छी लगेगी खाने में, लच्छे वाली बनेगी तो। और किनारे किनारे में जो भी दूध है उसे जब हम चलाएंगे तो निकालते जाएंगे इसे, ताकि ये मतलब कढ़ाई में ना चिपके। और यहाँ पर दूध जो है लगभग थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। तो इस समय हम इसमें डाल देंगे मिल्क पाउडर, यही सीक्रेट इंग्रेडिएंट है और इससे rabdi फटाक से बन जाता है और बहुत स्वादिष्ट बनता है। तो मैंने दो चम्मच मिल्क पाउडर और तीन छोटे चम्मच चीनी डाल दिया है और फिर से इसे चलाएँगे और कुछ मिनट के लिए और पकाएँगे जब तक कि पूरा गाढ़ा नहीं बन जाता है, एकदम rabdi का टेक्सचर नहीं आ जाता है इसको। तो लगभग पूरे पंद्रह मिनट के बाद जो ये दूध है एकदम बढ़िया गाढ़ा हो गया और rabdi हमारी बनके तैयार हो गई है। ऊपर से डाल दिया हरी इलायची दो कुटी हुई, आप इलायची पाउडर यूज़ कर सकते हो। और ये गर्मा गर्म rabdi बनके तैयार है। अब इसे हम लगाएँगे हमारे ghevar के ऊपर। और ये ghevar से तो बिल्कुल प्यार हो गया है मुझे, कितना बढ़िया लग रहा है ये दिखने में, आप देखो एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गया है। लेकिन मेहनत भी बहुत किया है मैंने। ये recipe मैंने कल शूट किया था, सुबह दस बजे kitchen में खाना बनाकर गई शूट करने के लिए और उसके बाद दो बार ख़राब हुई, तीसरी बार में एकदम परफेक्ट बन के तैयार हुई। तो मेरा दिन भर का मेहनत एकदम वसूल हो गया। और आप लोग अगर देखते हो तो कमेंट्स करो प्लीज़, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। तो ghevar में सबसे पहले मैंने लगा दी चाशनी ऊपर से और फिर उसके ऊपर फिर मलाई वाली जो हमने rabdi बनाई है वो, और ऊपर से खूब सारे ड्राई फ्रूट कटे हुए काजू बादाम और पिस्ता। और यकीन मानिए ये जितना खूबसूरत लग रहा है ना, उससे कई गुना ज़्यादा डिलीशियस लगता है खाने में। ऊपर से थोड़े से गुलाब के पंखुड़ी और लगा दिया मैंने चांदी का वर्क। दूसरा जो ghevar है उसे भी सेम प्रोसेस से हम डेकोरेट कर लेंगे। इसमें मैंने चाशनी पहले नहीं डाली, चाशनी आप पहले भी डाल सकते हो या फिर rabdi लगाने के बाद भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पहले rabdi लगा दी, फिर चाशनी डाली और ऊपर से फिर डाल दिया खूब सारा बारीक कटा हुआ ड्राई फ्रूट। फिर ऊपर से थोड़े से गुलाब की पंखुड़ियाँ लगा दी और लगा दिया चांदी का वर्क और ये तैयार हो गया दुकान से भी ज़्यादा डिलीशियस वाला परफेक्ट ghevar। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब तो रक्षाबंधन आ रहा है, तो रक्षाबंधन में आप इसे बनाइए और खिलाइए, बहुत डिलीशियस लगता है। मैं तो फर्स्ट टाइम बनाई थी, लेकिन मुझे इस recipe से, इस mithai से सच में प्यार हो गया है। मेरी फेवरेट mithai बन चुकी है ये। रसगुल्ले से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, लगता है ये खाने में। ट्राई कीजिए और recipe पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।